नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर आज है समिधान दिवस जाने भारत के समिधान निर्मान में बिहार की एहम भूमिका भार में बनेगी 2000 किलोमीटर ग्रामीन सरके आज है नशा मुक्ति दिवस जाने भारत के समिधान निर्मान में बिहार की एहम भूमिका आज यानि की 26 नमबर के दिन को समिधान दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसे दिन राष्ट्रे कानून दिवस भी होता मालुम हो कि आज के दिन ही वर्स 1949 में देश की समिधान सभा के दोरा समिधान को अपनाया गया था बता दे कि भारत के समिधान निर्मान में बिहार की भी एहम भूमिका रही है इसमें बिहार के कई लोगों के दोरा आपना योगदान दिया गया है दरसल समिधान सभा में कुल 299 सदस्य थे जिसमें से 36 सदस्य बिहार के रहने वाले थे जिन में डॉक्टर राजिंदर प्रशाद सजीदा नंद कृष्णा सनहा दीप नारायन सिंग कृष्ण वल्लब सहाई और विदोधा नंद जहा भी शामिल थे इस तोरान बिहार और जार खंड एक हुआ करता था आपकी जानकारे के लिए बता दे के नुगरह नारायन सिंग बिहार के पहले उपमुख्य मंत्री और वित मंत्रे थे डॉक्टर राजजेंदर प्रशाद समयधानिक सभा के राश्ट्रपती बने थे और वे समयधान सभा के अध्यक्ष भी थे डॉ तो इन सभा के अलावा समधान के नर्मान में डॉक्टर भीम राव अमबयटकर के दोरा भी एहम भुमिका निभाई गई थी। 646 सरकों की DPR तयार कर दी गई है जिसके कुल लंबाई 1,943 इस दस्थमलाओ 79 किलो मीटर है अब इन सरकों के निर्मान के लिए पैकेज वार टेंडर भी जारी किये जाएंगे जिसमें एक पैकेज में 3-7 सरकों को शामिल किया जाएगा और उसके मरमत में और सतन प्रती किलो म मीटर 30-35 लाग का खर्च आएगा मालूम हो कि यह इसके अलावा विभाग के दौरा 1,851 मीटर पूल का भी DPR तयार कर लिया गया है यह वैसे पूल है जो ग्रामी सरकों के बीच में आते हैं आपके जानकारी के लिए बता दे कि जिन कारे प्रमंडल में पूलों का निर्मा पक्रिदयाल, फूल, पड़ास, रजॉली वर तेघरा कारे प्रमंडल शामिल हैं भागलपुर के नौगचिया के जगतपूर जीर में विदेशी पक्चियों का आने का सलसला शुरू हो गया है इस बारे में बर्ट गाइड मुकेश चौधरी के द्वारा जानकारी देते व पक्चियों का आगमन हजारो किलो मीटर की दूरी से होता है और उन्हें अलासका, रूस, फ्रांस, चापान और अनिर रास्ट्रो में भी देखा जा सकता है ये पक्चिया अपने मूल देश में बर्फ बारी और अत्यधिक ठंड के कारण खाना नहीं पा सकती हैं जिसके कार के द्रश्य को देखने के लिए, काफी लोग यहां पहुचते हैं और उन्हें देखकर आनंद लेते हैं और साथ ही इन्हें अपने कैमने में कैद भी करते हैं अब इन स्टेशनों से पटना के लिए मिलेगी सीधी ट्रेन, पुर्व मध्य रेल की मुखे जन संपर्क अधिकारी विरंदर कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के नुसार यात्रियों की सुवधा को देखते में प्रायों की तोर पर भारतिय रेलवे के द्वारा कई ट्रेनों को अस्थाई ठेडाओ दिया गया है जिसे की लोगों का राजधानी पटना से आसानी से संपर्क बंस पाएगा आज है नशा मुक्ति दिवस आज याने के 26 जन्वरी को नशा मुक्ति दिवस के मौके पर बिहार की राजधानी पटना के स्तमवाद भवन में कारिक्रम आयूजित किया गया है जिसमें मुख्य अतिती के रूप में बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार विसे सतीती के रूप में बिहार के उप मुख्य मंत्री तेरश्वी यादव सामिल हुए हैं पतादी कि कारिक्रम बिहार सरकार के उत्पाद एवं निवंधन विवाग और मध्ध निशेद विवाग के मंतरी सुनील कुमार की अध्यक्षता में आयोजित की गई जिसकी सुरवाद दोपहर 11 बजे से हुई वहें इसके लावा आज के दिन छपड़ा में भी नशामुक्ति दिवस के अफसर पर एक कारिक्रम का योजन किया गया जिसके बारे में मिली जानकारी के नसार इस अफसर पर सभी प्रकार के नशीले पदार्थों की बुडाईयों का प्रचार प्रसार कर लोगों में नशीले पदार्थों का परित्याक करने की चेतना जागरित करने का काम किया गया बतादी की राजियस्तर पर भी नशामुक्ति दिवस का आयोजन गांधी मैदान इस्थित ग्यान भवन पटना में किया गया नितीश के मंत्री ने दरभंगा एयरपोर्ट का नाम बदलने का किया आगरह बीते दिन विद्यापती स्मृति पर्व के मौके पर जल संसाधन वा सूशना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय जाक के दौरा दरभंगा एयरपोर्ट का नाम बदलने का आगरह किया गया उन्होंने उन्होंने कहा कि मितलावाशियों की भावना के नरूप मुख्य मंत्री नितीश कुमार के द्वरा 22 दिसंबर 2020 को ततकाली नागरिक और उडियर मंत्री को पत्र लिकर या अनुरोध किया गया था कि दरभंगा एयरपोर्ट का नाम कोकिल विद्यापती एयरपोर्ट किया समस्त मितलावासियों के दिल में बसते हैं उन्होंने कहा कि नितीश सरकार के द्वरा विद्यापती की स्मृतियों को अच्छुन बनाए रखने के लिए उनकी समाधी भूमी देव नागरी विद्यापती धाम में हर वर्ष राज के विद्यापती महुतसव आयूजित करने की भी शिडवात की गई साइबर अपरादियों ने रिटायड आईपियस से किया लाखों की ठगी बिहार में साइबर अपरादियों के द्वारा रिटायड आईपियस वह बिहार करमचार इचन आयोक के सदस्य राम शंकर के फेस्बुक को हैक कर 1.2-3 लाख रुपए की इतना को अंजाम दिया गया है इस संबंद में रिटायड आईएस के द्वारा जिस्ताई बर्थाने में केस दर्ज कर दिया गया है उन्होंने बताया कि उन्हें उनके एक रस्तिदा रिटायड आईपियस उदैर शंकर के आईडी से मेसेंजर कॉल आया था फोन करने वाले अपना नाम संतोस कुमार बताया और कहा कि वह आरवी में है उसका स्थांतरन किसी अने राज्य में हो गया है इसलिए वे अपना फरनीचर बेचना चाहते हैं उसने फरनीचर का फोटो भी उनके वार्सेपर भेजा और उसकी कीमत 60,000 रुपे बताई इसके बाद उन्होंने किसी रमेश कुमार के SBI खाते में 60,000 रुपे ट्रांसफर करवा दिये इसके बाद फिर से उन्हें पैसा भेजने को कहा तुन्होंने दो बार में फिर से 62,500 उन लोगों के खाता में डाल दियें लेकिन जब फिर से 51,000 की मांग की गई तो उन्हें शक हुआ और अपने रिस सिक्षकों की मांगे गए रिकॉर्ड से यह जानकारी निकल कर सामनी आई है कि CBSC स्कूलों में विश्यवार परिक्षक नहीं मिल रहे हैं बता दे कि BPS सिक्षक निउक्ति के तहत राजिय के कहीं जिलों में CBSC एफ्लेटिड स्कूलों को छोड़कर कहीं सिक्षक चले गए है ऐसे में बोर्ड के द्वारा सभी जिलों को 30 नवंबर तक खाली पदों पर निप्ति कर नाम भेजने का देज दिया गया ऐसा नहीं करने वाले स्कूल जांच के घेरे में होंगे Indian Association of Private School के अधक सुमन कुमार के द्वारा कहा गया कि इससे भी बड़ी दिकत अगले चरन की बहाली के बाद होगी क्योंकि उसमें 6-8 के लिए निप्ति हो रही है CBSC के नियम के नुसार नरधारित योगिता वाले अभ्यर्थियों की ही निप्ति करनी है आज है National Milk Day भारत पहले अस्थान पर केरल में जन में डॉक्टर वरगीज कुरियन के योगदान को सम्मान देने के लिए हर साल 26 नवंबर को उनके जन्दन को राश्ट्रिय दुख्ध दिवस मनाया जाता है बतादिक डॉक्टर वरगीज कुरियन के बदालत ही भारत आज दुख्ध उत्पादन में दुनिया में टॉप है मालमों कि डॉक्टर वरगीज कुरियन के दौरा त्रिभूवन दास पतेर और किसानों के साथ मिलकर कैरा डिस्ट्रिक्ट को ओपरेटिव मिल्क प्रोड्यूसर्स यूनियन लिमिटेड नामक सहकारी संकथन का पंजियन कराया गया जिसका नाम बाद में बदल कर अमुल किय गया है समलने भारत को दूद की कीमत वाले दे से विश्व का सबसे बड़ा दूद उतपादक देश की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया पतादे किस योगदान के लिए भारत सहित कहीं देशों के द्वारा पुरुसकार देकर सब मारित भी किया गया है डॉक्टर झानाय जाता है क्योंकि हर साल लाकों लोग खड़ा पॉशं के कारण मर जाते हैं इस देशे दुक्ष दिवस स्वास्त समस्याधों से निपटने के लिए दूद के सेवन की महतों पर जोड़ देता है बता देकसदिन बच्चो और व्यश्कों को बहतर स्वास्ते के लिए सेवन बढ़ाने के लिए प्रोथ साहित किया जाता है उपेंद्र कुश्वाहा के घड़ पहुंचे नित्यानंदराई एक तरफ जहां राजनितिक गलियारों में ऐसी चर्चा चल रही है कि आर एल जेडी का जेडियों में विलाय हो सकता है तो वहीं दूसरी ओर आज सुभा एल जेडी अध्यक्ष उपेंद्र कुश्वाहा के आवास पर केंद्रे ग्री राज्य मंत्री नित्यानंदराई पहुंचे इस बात की जानकारी खुद उपेंद्र कुश्वाहा के द्वारा एपने एक्स अकाउंट पर जो की पुर्व में ट्वीटर हुआ करता था उस पर पर मुलाकात की एक तस्वीर शेयर कर की गई है। पर सवंधान दिवस के अफसर पर विहार के मुख्यमंतर नितीश कुमार की पार्टी जदियों के द्वारा विहार की राजधारी पटना के वेटर्नरी कॉलेज में भीम संसत का योजन किया गया है। उनका कहना है कि पहली बार दलत और महादलत समुदाय के लिए ऐसा आयोजन किया जा रहा है जिसमें बताया जाएगा कि क्यों यह समाज अतना पीछे रह गया। जहां से निकल कर बिहार विकास और सूशासन के राजपत पर आया था उन्होंने कहा कि रितेश कुमार अपनी अंतिम पारी खेल रहे हैं और तेश्वी यादव को उत्रादीकारी घोशित करने के बाद से उनका मांसिक स्वास्ति भी ठीक नहीं चल रहा। बिहार में क्या होता था सरकों में गड़्े थे बिजली नहीं आती थी अपर रूटीन क्राइम हो गया था सब काम हम ही ने किये। उन्होंने काया कि जब तक नितीश कुमार भाजपा के साथ रहे तब तक वे शूसा संबाबू रहें और बिहारी होना कौरव की बात हो गई। सरक हाथसे में घायल यूवक के लिए फरस्ता बने मुहम्मद शमी भारत के तेज गेंद बाज मुहम्मद समी के द्वारा एक वीडियो शेयर की गई है और लिखा गया है कि वह बहुत भागेशाली है कि भगवान ने उसे दूसरा जीवन दिया है दरस्त नैनिताल गूमने के दुरान मुहम्मद समी के द्वारा एक सरक द्रगटना में घायल एक सस्की मदद करने का वीडियो शेयर किया गया है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि मोहारी सरक्स नीचे गिर गई थी शमी कब 2023 में सबस्यादा विकेट लेने वाले गेंद बाजपन हैं उन्होंने केवल साथ मैच में 14 विकेट लिया हाला कि बांगलादेश के खिलाफ ओल राउंडर हार्दिक पांडिया के चोटिल होने के बाद समी को टीम में जखा मिली थी बतादे के फिलाल मुहमत समी उतरा जसे हुई पतादी कारिक्रम का प्रसार हर्मही की आखी रवीकर को किया जाता है वहीं आज के समय प्रधानमंत्री मोदि के द्वारा मुंबई हमले का जख्र करते वें शहीदों को श्रद्धांजली दी गए और कहा गया कि आज के दिन को कभी भूला नहीं जा सकता आज के दिन ही हमारे देश पर सबसे जगने आतंकी हमला हुआ या भारत का समर्थ है कि हम उससे हमले से बाहर उबरे और आज आतंक को कुचल रहे हैं मुंबई आतंकी हमले में लोगों की सुरक्षा करते वे जिन जाबाज जवानों ने जान की बाजी लगाए उन्हें आज देश याद कर रहा है मैं उन सभी जाबाजों को श्रधांज ली देता हूँ उसके साथ ही पीएम मोदी ने सभी लोगों को समिधान दिवस की बढ़ाई दी और समिधान से जुरे फैक्स के बारे में जानकारी दी नोंने बताया कि समिधान को तयार करने में दो साल 11 महीने और 18 दिन का समय लगा था जिसमें सचीदानन सबसे बुजर्ग सदस्ते थे साथ देश के समिधान के गहन अध्यन के बाद हमारा समिधान तयार हुआ समिधान को अंतिम रूप देने से पहले उसमें 2000 से जादा संसोधन किये गये थे वहीं अब तक समी सरकारों नहीं अपने अपने हिसाब से 106 बार समिधान संसोधन किया है इसके लावा पीयम मोदी ने लोगों को संबोधित करते वे कहा कि राश्ट्र नर्मान में जब सबका साथ होता है तभी सबका विकास हो पाता है मुझे संतोस है कि समिधान नर्माता के इस दूर द्रिष्टी का पारण करते वे अब भारत की संसद ने नारी शक्ती बंदन अधिनियम को पास किया है जानि आज बिहार में क्या है प्यट्रोल डीजल के रेट बिहार में आज यानी रविवार को प्यट्रोल डीजल के रेट जारी किये गया है कीमत 104.02 और डीजल कीमत 14.095 रुपे प्रति लीटर है बतादी की बिहार में पिट्रोल करेट सब्सक्षाद किसंगंज में है जहां पिट्रोल एक समनो दसमलो साथ तीन रूपे प्रती लीटर और डीजल चार दिसल चार रूपे प्रती लीटर की दर से मिल रहा है। आपके अनुसार जेर्यू भीम संसत के माध्यम से दलत वोट बैंक को अपने पाले में करने में सफल होगा या नहीं।